आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।
जब एक हमारे यहाँ की महिला ने सिर्फ इतना ही तो बोला था उसको कि आ, क्या नाम है Sachin को कि ये लप्पू झन्ना है, है ना, लप्पू टप्पू है, जो भी बोला था उसने, तो जो है उसमें लप्पू टप्पू पे तो तुमने उठा के केस कर दिया है, क्योंकि वो भारत की महिला थी।
Sachin को। हैं।
आज तू पाकिस्तान के महिला पुरुष पे केस क्यों नहीं कर पा रही है? स, और Sachin तो लप्पू झन्ना है ही है, मैं फिर मैं भी कह रही हूँ लप्पू झन्ना है, तो तूने जो है उसके लिए तो उठा के केस कर लिया, लेकिन बड़े लोगों से मिलने के लिए जो है क्या रीज़न था? क्यों तुम बड़े बड़े अमित शाह से मिलने जा रही हो, तुम जो है राष्ट्रपति मुर्मू से मिलना चाह रही हो, तुम और तुम आखिर क्या करना चाहती? तो एपी सिंह भी बच्चा वकील बना हुआ है, वो तो चेहरे से वकील नहीं नजर आता है। seema haider से राखी वाले दिन क्यों नहीं तूने राखी बंधवाई? राखी के चार दिन पहले क्यों तू तू राखी बंधवा करके बैठ गया? क्या दिखवा रहा था लोगों को?
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh TV. seema haider लगातार चर्चाओं में रहती हैं और seema haider अब अपने बयानों को लेकर फिर से एक बार सुर्खियों में आ चुकी हैं। जानते हैं कि seema haider आ, पाकिस्तान के लोगों पर आरोप लगा रही हैं कि उनको धमकियां मिल रही हैं और वो धमकियां काफ़ी कुछ कहती हैं कि अश्लील वीडियो बनाकर आपको आ, वायरल कर देंगे। और एक आ, मेकअप आर्टिस्ट हैं, उन्होंने कहा है कि seema haider दस हज़ार रुपये रात के लेते थे। इनमें कितनी सच्चाई है वो तो खैर seema haider जानती हैं, लेकिन इन मुद्दों पर बात करते हैं लोग क्या कहते हैं। जी, seema haider जो हैं, आरोप एक बयान में उन्होंने कहा कि मेरे को पाकिस्तान से धमकियां मिल रही हैं।
हम्म।
कुछ लोग हैं कि जो उनको धमकियां दे रहे हैं कि आ, मुझे अश्लील जो तस्वीरें उनके उनको वायरल कर देंगे अश्लील वीडियो बनाकर या तस्वीरें खींचकर।
हाँ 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 हाँ।
और एक मेकअप आर्टिस्ट हैं, उन्होंने कहा है कि दस हज़ार रुपये एक रात के लेती थी Seema. इनमें कितनी सच्चाई लगती है आपको और seema haider के बारे में इसमें आप कितना समर्थन करते हैं और कितना उनके बयानों को देखते
देखिए, seema haider हमारे भारत की तो है नहीं, हम उस पर उनके लिए ये तो कुछ क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकते।
हैं? हम्म,
दूसरी बात यह है कि seema haider यहाँ आई है भारत में पबजी के थ्रू, ठीक है, उनका कहना है कि वो पबजी के थ्रू उनको लवजी हो गया और लवजी से जो है वो यहाँ तक आ गई।
जी हैं,
जो लेडी चार जो है बॉर्डर क्रॉस करके और चार बच्चे ले करके यहाँ तक आती है, आप उनका सोच लीजिए।
हैं,
मेरे यहाँ की भी गई है अंजू, अंजू गई हैं जो इस समय वहाँ पे क्या फातिमा या क्या बन गई हैं, ठीक है, तो वो तो थ्रू प्रॉपर चैनल गई है, ठीक है, गलती यद्यपि कि उसकी भी है, उसको नहीं जाना चाहिए था।
हाँ, फातिमा, हम्म, हम्म, हम्म,
पाकिस्तान तुम्हारे अब्बा का घर थोड़ी था, तुम्हारे डैडी का घर थोड़ी था जो तुम उठी और चल दी है, या तुम्हारी ससुराल तो थी नहीं जो तुम उठी और चल दी।
हैं, हैं,
तुम जहाँ गई हो वहाँ पे क्या कारोबार होता है ये भी अब तुमने देख लिया, ठीक है।
हम्म,
वहाँ तो तलवारें चाकू यही सब बनते हैं और वो सब सप्लाई होते हैं जितने सरतन से जुदा वालों के लिए, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो तुम्हें तो ये ऐसा नहीं, अब बाकी बच्चा seema haider का तो वो जानेंगी, उनकी जो वो है ब्यूटी पार्लर है, ब्यूटिशियन है, वो उनको ऐसा बोल रही है, वो उनको ऐसा क्यों बोल रही है, इसका जवाब seema haider को खुद देना चाहिए। जब एक हमारे यहाँ की महिला ने सिर्फ इतना ही तो बोला था उसको कि आ, क्या नाम है, Sachin को, कि ये लप्पू झन्ना है, है ना, लप्पू टप्पू है, जो भी बोला था उसने, तो जो है उस पर लप्पू टप्पू पे तो तुमने उठा के केस कर दिया है, क्योंकि वो भारत की महिला थी।
Sachin को। हैं।
आज तू पाकिस्तान के महिला पुरुष पे केस क्यों नहीं कर पा रही है? तेरे लिए इतनी अश्लील वीडियो बना के भेज देंगे, तेरे लिए जो है वो बोल रहे हैं कि दस हज़ार रुपये एक रात का वो लेती थी, है, यानी कि तुम क्या हो, तुमको उसने बना दिया, जो भी पार्लर वाली उसने तुम्हें क्या बनाया है?
हाँ।
और वो हो सकता है कि पार्लर से ही उसका कोई जो है टाई अप हो, कोई उसका अटैचमेंट हो, ठीक है।
हाँ।
हम तो सीधा सीधा कहते हैं seema haider I S I S I की जो है एजेंट है, ठीक है जी।
हाँ।
और उसका आप ये सोच लो, उसका भाई जो है वो आ, उसमें बताया गया मिलिट्री में है, ठीक है।
हाँ।
तो ये मिलिट्री वालों को क्या संदेश देना चाहती थी यहाँ से भारत में आके? भारत की कौन सी लीक पोल है वहाँ? भारत में तुम छोटे लोगों से मिलना नहीं पसंद कर रही हो, तुम बड़े-बड़े हाई फाई लोगों से जा, जाना पसंद, मिलना पसंद करना चाह रही हो, और तुम वहाँ तक पहुँचने की भी तुमने कोशिश करी थ्रू Sachin, ठीक है। स, और Sachin तो लप्पू झन्ना है ही है, मैं फिर मैं भी कह रही हूँ लप्पू झन्ना है, तो तूने जो है उसके लिए तो उठा के केस कर लिया, लेकिन बड़े लोगों से मिलने के लिए जो है क्या रीज़न था? क्यों तुम बड़े-बड़े अमित शाह से मिलने चाह रही हो, तुम जो है राष्ट्रपति मुर्मू से मिलना चाह रही हो, तुम और तुम आखिर क्या करना चाहती? तुम वो जो चार बच्चे लाई हो, वो चार बच्चे जो है सुसाइड बॉम्ब ले करके चली हो, ठीक है जी। और ये आ, को, कोई कहता रहा कि ये बच्चे, वो बच, वो बच्ची भी कोई बोल रही है उनमें से कि ये मेरी माँ नहीं है।
हम्म, उनकी बच्ची बोल रही है।
अब जी वो उनकी बच्ची नहीं है। हम भी कहीं मान लो अनाथ आश्रम से बच्चे हायर करके ले आए तो आ, वो बच्चे कहेंगे कि ये मेरी माँ है।
हैं। हैं।
बच्चे क्या अपनी, अगर जिनके जो बेमाँ के हैं तो वो भी बता देंगे कि ये बेमाँ के हैं, और जो है जिनकी माएँ हैं वो भी बता देंगे। मैं अब ये नहीं पता है कि ये बच्चों को जो है अनाथ आश्रम से हायर करके लाई या उन बच्चों को किसी की माँ, गरीब माँ बाप होते हैं जो अपने बच्चों को पैसों के लिए बेच भी देते हैं, वो ये करके लेकर के आई है, ये नहीं पता है।
लेकिन दावा उनके पुराने जो पति हैं, एक्स हस्बैंड जो हैदर गुलाम हैदर हैं, जो वो कह रहे हैं कि मेरे चार बच्चे हैं जो उनको मैं वापसी चाहते हैं।
तो उनके तो दो बच्चे हैं ना, चार नहीं, उन्होंने तो दो बोले, उन्होंने तो पहले दो बोले थे मेरे दो बच्चे, दो बच्चे।
हाँ, दो बच्चे हैं तो दो किसके हैं फिर?
फिर वही तो चीज़ जानना चाहिए, वही तो चीज़ क्वेरी करना चाहिए।
हम्म।
और इसके आते देर नहीं, आप देखिए, वैसे तो खैर पाकिस्तान से घुसपैठिए आते ही थे और सब कुछ होता ही था, ठीक है, लेकिन जो है अब और ज़्यादा हो रहा है, है।
हाँ। हम्म।
अब यहाँ तक का कि हमारे फौजी कहाँ कहाँ पे हैं, वहाँ पे उनको जो है दागा जा रहा है, उनको मारा जा रहा है, है, उड़ाया जा रहा है।
खिलाफ बोली हैं, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान से इसीलिए लोग जा चाहते हैं कि बाहर हो आ जाएं, इंडिया आ जाएं, इसीलिए क्योंकि वहाँ पर नफरत फैलाई जाती है वहाँ के लोगों में और वहाँ पे ऐसे हथियार बनते हैं तब जवान शहीद हुए हैं, उनको लेकर ये टिप्पणी की है।
हम्म।
बिल्कुल पाकिस्तान के मुर्दाबाद के नारे लगाए हैं seema haider ने। कितना भरोसा किया जाए ये?
देखिए, जब हम हो सकता है कि उन्होंने किस दबाव में आके लगाए हैं मुझे ये नहीं पता है, या क्या है, या उनके मन में क्या है। देखो, कथनी और करनी में बहुत फ़र्क होता है।
हम्म
कहावत कही गई ना, मन में राम बगल में छुरी, ठीक है, जब मौका लगे तो उठा करके भोग दो, समझे जी।
हम्म हम्म। seema haider यही बगल में राम
हाँ, ये कहानी उनकी चल सकती है।
है।
अब बाकी जो है, अगर इनको ये करना, जब वो अपनी उस लेडी के ऊपर एक्शन ले सकती हैं, जो भी मिथिलेश या क्या क्या नाम है, उन पे एक्शन ले सकती हैं, तो वो जो है एपी सिंह नहीं करवाए तो एपी सिंह भी बच्चा वकील बना हुआ है, वो तो चेहरे से वकील नहीं नजर आता है।
एपी सिंह ने करवाया है उनको केस। हाँ
seema haider से राखी वाले दिन क्यों नहीं तूने राखी बंधवाई? राखी के चार दिन पहले क्यों तू तू राखी बंधवा करके बैठ गया? क्या दिखवा रहा था लोगों को? ठीक है ना, राखी वाले दिन बंधवाता तो समझ में आता।
हम्म। अब सोनिया अख्तर का भी केस लड़ने के लिए तैयार हैं एपी सिंह, बांग्लादेश से आई हैं।
अरे वो देखिए, हाँ वो देखिएगा अभी किस किस का लड़ेंगे। अभी इनको इनको पारंगत कर चुके हैं, लड़ लड़ा करके इनको जितवा चुके हैं। अब सोनिया अख्तरों को जो है वो यहाँ पे जो है उसकी बीवी बना करके दावा करा देंगे। ये बंदे को कुछ नहीं आता, चेहरा ही बता रहा है इसका।
हम्म
ये सिर्फ ये मीडिया में हाईलाइट होने के लिए इसने अपने को ये गेम रचना शुरू करा है, समझे जी।
हम्म।
वकील ये नहीं होते हैं कि मीडिया में हाईलाइट हो। हाँ, जब कोई बहुत बड़ा केस होता है उसके बाद अगर मीडिया चाहती है, मीडिया जानना चाहती है, जब वो केस का फाइनल वो डिसीज़न होता है उस टाइम पे वक, बड़ा वकील उस टाइम पे खड़े होकर के जो है मीडिया के आगे बोलता है। हर समय मीडिया के आगे खड़ा होकर के बयानबाजी नहीं करता है।
seema haider दिखावा और छलावा कर रही हैं एक तरह से, आपका मानना यही है?
बिल्कुल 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 बिल्कुल, इनका दिखावा और छलावा दोनों चीज़ें हैं जी।
हाँ। और जो ये बच्चे लेके आई हैं ये क्या आगे जाके क्या करने वाले हैं?
सुसाइड बम बनेंगे और क्या करने वाले हैं।
सुसाइड बॉम्ब बनेंगे भैया, सुसाइड बॉम्ब बनेंगे seema haider के चार बच्चे जो भारत आए हैं, ऐसा कहना है।
बिल्कुल।
फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहें saugandh tv के साथ। कैमरामैन अंकित के साथ सुहेल।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।